बल्ले बल्ले ते शावा शावा बल्ले बल्ले ते शावा शावा पीओ पीओ ते कावा कावा बल्ले ते शावा शावा पीओ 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 ते कावा कावा बल्ले बल्ले ते शावा शावा गाना समाप्थ हुआ अब मैं इतना भी कुछ खास नहीं शीरो इतना उदास क्यों लग रहा है लगता है आप इसको खाना देना भूल गई मौम अब आप इतना मत खाईये क्यूंकि आप खाखा कर मोटी हो गई है और आप इसे खाना देना भूल गई क्यूंकि अब आप बुड़ी जो हो गई है शिंचेन, शेरों को खाना देने की जिम्मेदारी तुम्हारी थी अब मुझे बहुत गुशा आ रहा है मॉम वेलकम टू नोहारा फैमली रियाक्शन कामिन आप हेलो शिंचेन, मेरे सबसे बड़े फैन मुझे आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा मुझे भी तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई शिंचेन एक्शन कामिन आपको पता है हमारे घर में बेबी आने वाला है वैसे मेरा भाई होगा की बेहन तुम्हे बड़ा भाई बनने के लिए बहुत सारी शुब कामना है शिंचेन मुझे पता है तुम्हे एक बहुत अच्छे बड़े भाई बनोगे मुझे जवाब दो ना बाई होगा की बेहन चल्दी करो तुम्हारी बस आने वाली है तुम्हे सुनाई नहीं दे रहा है स्कूल के लिए लेट हो रहा है अरी ये तुम क्या बोल रहे हो कब से बोल रही हूँ जल्दी उठो क्या हुआ मॉम थोड़ी देर में स्कूल बस आने वाली है जल्दी रेडिय हो जाओ मॉम आज मैं स्कूल से छुटी कर लेता हूँ रुको मैं अभी ये शिना का मैम को फोन करती हूँ अभ मैं इतना भी कुछ खास नहीं जल्दी रेडिय हो जाओ अभी जाता हूँ मॉम लगता है मॉम छुप छुप कर बहुत टेस्टी वाली कैंडेज खा रही है वो भी शिन्चैन से छुपा कर ऐसा मैं होने नहीं दूँगा तुम्हों मुझसे छुप कर ये टेस्टी टेस्टी कैंडेज खा रही थी लेकिन डिटाक्टिव शिन्चैन से कुछ बचना मुश्कील नहीं नमुम्किन है ही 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 अरे वाल अरे मुम ये क्या है तुम्हें तु पता है गर में बेबी आने वाला है तो मैं ये वाले दवाई काती हूँ अरे मेरे मुझसे टेस्ट खराब हो गया मेरे पेट में गडबड़ बी शिरू हो गई अरे मेरे तो पेट डग मगा रहा है अरे खोलो कोई तो दरवागे खोलो अरे मुझे बहुत जोर का प्रेशर अरे अंदर तो कोई भी नहीं है अरे बेबी घर में आने वाला है डेड मॉम को लेकर एंब्यूलेंस में हॉस्पिटल गए है मैं घर पर अकेला हूँ क्यों न मैं ननैको दिदी को फोन करूँ है न शिरू है नो ननैको दिदी मॉम डेड मुझे घर पर अकेला छोड़ कर गए है और मुझे बहुत डर लग रहा है आपको तो पता है न कि घर पर बेबी आने वाला है तो डेड मॉम को हॉस्पिटल लेकर गए है मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आपकी ननद आएगी कि देवर मेरा मतलब है कि मेरा भाई आएगा कि बेहन दीदी अगर आप घर पर आ जाती तो मुझे बहुत अच्छा लगता टेंक यू दीदी आप वेटिंग फॉर यू बाई बो कजामा मेहागा तिम लोगों का मेरे घर में स्वागत है हाई शिंचन टेंक यू शिंचन तुम्हें पता है न कि मेरे घर में बेबी आने वाला है उसके लिए मैं बहुत एक्साइटिड हूँ मैं भी शिंचन तुमने बेबी के लिए कोई नाम सोचा है कि अगर मेरा भाई होगा तो मैं उसका नाम बहन रखूँगा आगर मेरी बहन होगी तो मैं उसका नाम भाई रखूँगा अरे यह कोई नाम होते हैं क्या शिंचैन अब मैं इतना भी कुछ खास नहीं हम तुम्हारी तारीफ नहीं कर रहे थे और तुम सब लोग बेबी की साथ खेलने आ सकते हूं लेकिन कजामा तुम बेबी की साथ खेलन किया करते थे नाई नाई ऐसा कुछ नहीं है उसमें गलात लिखा होगा मॉम घर पर नहीं है तो मैं महांगे महांगे वाले स्नेक्स खाऊंगा बले बले ते शावा शावा पियो पियो ते कावा कावा मॉम घर पर नहीं है इसलिए मुझे महंगे महंगे स्नेक्स खाने को मिल रहे है नूडल्स के साथ एक्षन कामेन देखने का मज़ा ही कुछ और है जम्बो चॉपस्टिक्स मॉम घर पर नहीं है तो खाने का मन ही नहीं करा अरे कोई रोग टोग भी नहीं देख लेता हूँ कि मॉम घर पर तो नहीं सुन लेंगी तो बहुत मारेंगी मॉम अप मोटी हो गई है मॉम अब बूड़ी भी हो गई है अब तो थपड़ घुसे मारने के लिए मॉम भी घर पर नहीं है वैसे मुझे अब मॉम की सच में याद आने लगी है मुझे मॉम की बहुत याद आ रही है बेशक मॉम मेरा जीना हराम करके रखती है और बहुत बगबग करती है लेकिन है तो वो मेरी मॉम ही ना है ना शीरो अरे वाँ मुझे तो मेरी एक्टिंग के लिए औसकर मिलना चाहिए शिंचन बेटा येस डैड मैं लंच बना रहा हूँ डैड अब लंच में क्या बना रहे है इंस्टेंट नूडल क्या मैं इंस्टेंट नूडल खाखा कर पग गया हूँ बटर शिकन दे नाल तंदूरी रोटी ते लस्सी दा ग्लास होंदा ते मजा जानदा नूडल्स बन रहे है चुक्चाब से खालो आप तो बहुत ही कंजूस है डैड मॉम घर आएगी तो तुम्हारे मनपसंद का खाना दना देगी गैट मुझे मॉम की बहुत याद आ रही है चलो न होस्पिटल जाकर मॉम को मिलते है क्या पता बेबी आ गया हो बेटा अभी बेबी को आने के लिए कुछ टाइम है इज़े मॉम आपको कितने दिनों बात देखकर मुझे बहुत अच्छा नहीं अरे एक दिन पहले ही तो आयों यहाँ क्या आप सिर्फ एक ही दिन पहले गई थी मुझे लगा बहुत दिन हो गई अरे क्या तुम बेबी कहा है बेटा बेबी आने में भी टाइम है मुझे तो लगा था कि बेबी कपका आगया होगा चलो कोई बात नहीं वाव अरे वाव यहाँ तो कितने सारे बेबीस है कितने प्यारी प्यारी बेबीस है अरे इस लड़के को कोई सभालो मुझे माफ कर दीजी शेन चैन आप एक बेवी रुख जाओ शेंचान! अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स सेटेडे 12 पीम क्योंकि हमारी वीडियो आती है एवी सेटेडे दुपहर बारा बजे याद रखना तो फड़ावट से मोहकमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन भी दबा दे ताकि जब भी हम लोग न्यू वीडियो प्लोट करें उसकी नोटिफिकेशन आपको जलसी मिल जाए आपको ये वीडियो पसंद आई हो आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं आपको हुमारी क्यूट से शिंचैन को फिर सी मिलकर कैसे लगा ये भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपक झाल झाल